नमस्कार, आप सभी का स्वागत है इस सत्र में। मैं हूं आपके साथ नुपुर कुलश्रेष्ठ और आप देख रहे हैं ये सत्र ई विद्या चैनल नंबर नौ पर। और आज इस सत्र में हम बात करेंगे, हमारा विषय है हिंदी और आज जिस कहानी के बारे में हम जानेंगे वो बहुत ही ख़ास है। अगर मैं आपको उसका शीर्षक बताऊं तो वो है दो बैलों की कथा। और इस कहानी के बारे में हमें ज़्यादा जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर वंदना शर्मा जी। आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं D E L N C E R T New Delhi से। आपका स्वागत है एन सी ई आर टी के इस सत्र में। नमस्कार मैम।
नमस्ते।
तो आज जैसा कि हमने कहा कि हम जानेंगे दो बैलों की कथा के बारे में, और अगर आप भी इससे कोई जुड़ा सवाल है वो आप करना चाहते हैं, अगर आपको लगता है कि यहाँ इस बात को आपको और भी बेहतर ढंग से समझने की ज़रूरत है, तो बिल्कुल आप उसके लिए हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है eight eight zero four four zero five five nine और साथ ही आप हमें मेल भी कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है D T H dot class nine at C I T dot N I C dot in. तो आज बिल्कुल शुरुआत करते हैं हमारे इस शीर्षक के साथ, इस कहानी की, दो बैलों की कथा। और जब भी हम कहानी की बात करते हैं तो कहते हैं कि जो कहानियाँ हैं वो हमारे जीवन को अर्थ देती हैं। हमारी समझ के हिसाब से हम हर कक्षा में अलग-अलग कहानियाँ पढ़ते हैं, जुड़ती जाती है हमारे सिलेबस के हिसाब से, और वही कहानियाँ जो हैं वो हमें जीवन का सार देती हैं, हमारी समझ को विकसित करती हैं। तो आज की इस कहानी में क्या ख़ास है, बिल्कुल जानते हैं वंदना जी से। जी मैम।
जी, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा नौवीं की क्षितिज से दो बैलों की कथा। इसको लिखा है मुंशी प्रेमचंद जी ने। सबसे पहले मैं लेखक का परिचय बताना चाहूँगी।
बिल्कुल।
मुंशी प्रेमचंद हिंदी साहित्य के जाने माने रचनाकार माने जाते हैं। इन्होंने हिंदी साहित्य के भीतर कथा लेखन का कार्य <clears throat> किया और इन्होंने समाज के जो भी विषय थे, सामाजिक विषय थे, उनको उद्घाटित करने का प्रयास किया। इनका मूल नाम धनपत राय था और जन्म 31 जुलाई 1880 को वाराणसी के लम्ही नामक गांव में हुआ। इनका जीवन अभावों में बीता और इन्होंने बीए तक शिक्षा प्राप्त की। इसके बाद ये एक सरकारी नौकरी में लगे और इन्होंने स्वतंत्रता संग्राम के कारण अपनी सरकारी सेवाएं छोड़ दी। इन्होंने कहानी लेखन के साथ साथ उपन्यास, नाटक, निबंध आदि की आदि की रचना की और इनका जो कहानी संग्रह है वह मानसरोवर के आठ भागों में संकलित है।
बिल्कुल, और बहुत कुछ लिखा है प्रेमचंद जी ने, हम बात करें तो, और जीवन को बहुत गहराई से लिखा गया है, उन्होंने समझा है और वही दर्शाया है।
जी जी।
उस समय जो समाज की स्थिति थी और साथ ही साथ जो व्यक्ति की मनोस्थिति थी उस पर लिखा गया है सब कुछ। तो आज दो बैलों की कथा में हम और भी उनके बारे में जानेंगे और साथ ही हम जानेंगे प्रेमचंद जी उनके बारे में भी और विस्तार से और साथ ही इस कहानी के बारे में।
दो बैलों की कथा में हीरा और मोती, दो बैल हैं, उनके नाम है हीरा और मोती।
जी।
हीरा और मोती को जो मनुष्य की श्रेणी से भी उच्चतर दर्शाने का प्रयास किया है प्रेमचंद जी ने। उच्चतर श्रेणी अर्थात किस प्रकार की उन्हों उनमें मनुष्यगत भावनाएं होती है।
जी।
शुरुआत में वह झूरी काछी के यहाँ बैल होते हैं, उनके यहाँ रहते हैं। फिर कुछ कारणों से झूरी काछी द्वारा उसे उन्हें उनके साले के यहाँ छोड़ छुड़वा दिया जाता है, गया के यहाँ। तो जब गया के यहाँ छुड़वाया जाता है तो उनका बिल्कुल भी अपने मालिक के बिना मन नहीं लगता है और उनके साथ जो दुर्भावनाएं की जाती है, क्योंकि जब वह दूसरे मालिक के यहाँ जाते हैं तो वह एकदम निराश हो जाते हैं। उसके बाद कुछ समय बाद उनको एक एक नीलामी कर दी जाती है उनकी, तो वह भागकर वापस आ जाते हैं और अब वो रस्सी तुड़ाकर भागकर वापस आ जाते हैं। इस इन प्रसंगों के बीच में जो प्रसंग उनके दो दोनों के मध्य बताए कि किस प्रकार हीरा और मोती एक दूसरे के लिए प्रेम से पूरित हैं, एक के बिना दूसरा नहीं रह सकता। उनकी जो मित्रगत भावनाएं हैं वो दो बैलों की कथा में दिखाने का प्रयास प्रेमचंद जी ने किया है। प्रेमचंद जी अपने साहित्य के माध्यम से जो सूक्ष्मतर विषय हैं उनको भी उन्होंने बड़ी संजीदगी से और बड़े भावपूर्ण अर्थ के साथ प्रकट करने का प्रयास किया है। इसके बाद जो हीरा और मोती है, यदि वह साथ साथ रहते हैं तो एक नाद में अगर चारा खाएंगे, दूसरा मुंह उठा लेता है तो हीरा अगर मुंह उठा लेता है तो मोती भी उससे मुंह उठा लेता है।
जी।
अगर दोनों साथ पानी पीते हैं, दोनों ही साथ साथ रहते हैं। इसके पश्चात अगर किसी पे कोई विपत्ति आती है तो दोनों एक दूसरे का सहयोग करते हैं। इससे हमें और साथ ही साथ मुंशी प्रेमचंद जी ने इस कहानी के माध्यम से स्वतंत्रता संग्राम की झलक भी दिखाने का प्रयास किया है।
और साथ ही हम कह सकते हैं मैम कि जो दोस्ती होती है दो लोगों के बीच, दोस्ती का क्या अर्थ है, क्या मायने हैं, वो भी हम इस पाठ से समझ सकते हैं।
जी जी बिल्कुल।
जी।
हमारे छात्रों को ये सीखने को, इस कहानी के माध्यम से ये सीखने को मिलता है कि किस प्रकार की मित्रता, मित्रता में किसी भी प्रकार का स्वार्थ नहीं होता और हम अपने जो मित्र हैं अगर वो कठिन परिस्थिति में है तो उसका सहयोग करने के लिए हम हमेशा तत्पर रहते हैं।
जी।
इस कहानी के माध्यम से दो पहलुओं को प्रेमचंद जी ने उद्घाटित करने का प्रयास किया। एक तो स्वतंत्रता संग्राम या स्वतंत्रता के लिए निरंतर संघर्षशील रहना और दूसरा दूसरा, मित्र की या मित्रवत भावना को बनाए रखना। अब हम शुरू करने जा रहे हैं कहानी। इस कहानी कहानी की विस्तृतता को देखते हुए मैंने कुछ प्रसंग यहाँ पर लिए हैं। इनके माध्यम से हम कहानी को विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे। झूरी काछी के दोनों बैलों के नाम थे हीरा और मोती। दोनों पछाई जाति के थे, देखने में सुंदर, काम में चौकस, डील में ऊंचे, बहुत दिनों से साथ साथ रहते। दोनों में भाईचारा हो गया था। दोनों आमने सामने या आसपास बैठे हुए एक दूसरे से मूक भाषा में विचार विनिमय करते थे। एक दूसरे के मन की बात कैसे समझ जाता था हम नहीं कह सकते। अवश्य ही उनमें कोई गुप्त शक्ति थी जिससे जीवों में श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वंचित था। ऐसा कहा जाता है कि इस प्रकार की जो भावनाएं होती है वो मनुष्य में होती है, लेकिन ये जो हीरा और मोती नामक दो बैल है ये तो मनुष्य की श्रेष्ठता से भी श्रेष्ठ यहाँ बताए गए हैं। दोनों एक दूसरे को चाटकर और सूंघकर अपना प्रेम प्रकट करते। कभी-कभी दोनों सींग भी मिला लिया करते। विग्रह के नाते से नहीं, केवल विनोद के भाव से, आत्मीयता के भाव से। जैसे दोनों में घनिष्ठता होते ही ढोल धप्पा होने लगता है। इसके बिना दोस्ती कुछ फुसफुसी, कुछ हल्की सी रहती है, जिस पर ज़्यादा विश्वास नहीं किया जा सकता। यहाँ प्रेमचंद जी ने दोनों की प्रगाढ़ प्रेमता, प्रेम को दर्शाने का प्रयास किया है। जिस वक्त ये दोनों बैल हल या गाड़ी से जोत दिए जाते और गर्दन हिला हिलाकर चलते, उस वक्त हर एक की यही चेष्टा होती थी कि ज़्यादा से ज़्यादा बोझ मेरी गर्दन पर ही रहे। दिन भर के बाद दोपहर या संध्या को दोनों खुलते तो एक दूसरे को चाटकर अपनी थकान मिटा लेते। नाद में खाली भूसा पड़ जाने के बाद दोनों साथ उठते, साथ नाद में मुंह डालते और साथ ही बैठते। एक मुंह हटा लेता तो दूसरा भी हटा लेता। तो इसमें किस प्रकार की उन दोनों के प्रति उन दोनों में समर्पण भाव दिखाया गया है। संयोग की बात है, झूरी ने एक बार गोई को ससुराल भेज दिया, अपने ससुराल भेज दिया। गोई यानी होता है बैलों की एक, जो पशुओं की एक नस्ल होती है।
जी।
बैलों को क्या मालूम वे क्यों भेजे जा रहे हैं, समझे मालिक ने हमें बेच दिया। अपना यूं बेचा जाना उन्हें अच्छा लगा या बुरा कौन जाने, पर झूरी के साले गया को घर तक गोई ले जाने में दांतों पसीना आ गया। पीछे से हाँकता तो दोनों दाएं बाएं भागते, पगैया पकड़कर आगे से खींचता तो दोनों पीछे जोर लगाते, मारता तो दोनों सींग नीचे करके हुंकारते। अगर ईश्वर ने उन्हें वाणी दी होती तो झूरी से पूछते, ये उनका विरोध है कि तुम हम गरीबों को क्यों निकाल रहे हो। देखिए किस प्रकार की जो मनुष्यगत बात है वो कह रहे हैं। उनका जो वार्तालाप है वो बाह्य संवादात्मक रूप से नहीं, आंतरिक संवादात्मक रूप से दिखाई पड़ता है। हमने तो तुम्हारी सेवा करने में कोई कसर नहीं उठा रखी, अगर इतनी मेहनत से काम नहीं चल रहा था तो और काम ले लेते, हमें तो तुम्हारी चाकरी में मर जाना ही कबूल था। दोनों ने अपनी मूक भाषा में सलाह की, एक दूसरे को कनखियों से देखा और लेट गए। जब गांव में सोता पड़ गया तो दोनों ने जोर मारकर पगहे तुड़ा डाले और घर की तरफ चले। पगहे बहुत मजबूत थे, जो रस्सी बांधने का जो खूंटा होता है।
जी।
अनुमान न हो सकता था कि कोई बैल उन्हें तोड़ सकेगा, पर इन दोनों में इस समय दूनी शक्ति आ गई थी। वो एकदम पराधीनता से एकदम छिटक कर बाहर आना चाहते थे। एक एक झटके में रस्सियां टूट गई। अब नीलाम, जब उनको नीलामी की बारी आई, नीलाम हो जाने के बाद दोनों मित्र उस दड़ियल के साथ चले। दोनों की बोटी बोटी कांप रही थी। उनके मन के भीतर एक डर था, उनको लग रहा था कि कहीं ना कहीं हमें ये ये हमें समाप्त कर देंगे, ये हमारी दुर्दशा कर देंगे। बेचारे पांव तक नहीं उठा सकते थे, भय के मारे गिरते पड़ते भागे जाते थे, क्योंकि वह जरा भी चाल धीमी होने पर जोर डंडा जमा देता था, क्योंकि वो पशुओं के साथ अन्याय और अत्याचार करते थे। अभी दोनों खेत में चर ही रहे थे कि वह वहां से छुड़ाकर कहाँ चले जाते, एक मटर के खेत में चले जाते हैं। तो वहाँ क्या है, वहाँ एक सांड आधम का, दोनों ने हिम्मत दिखाकर उसे वहां से खदेड़ दिया। इतने में मटर के खेत के सेवक हाथों में डंडे लिए आ पहुंचे। हीरा के पास भागने का मौका था, लेकिन जब उसने देखा कि सेवकों ने मोती को पकड़ लिया है तो वो लौट गया। दोनों बैलों को पकड़कर जब अपना मित्र गया तो उसने सोचा कि अगर मेरा मित्र जा रहा है तो मैं भी, मुझे भी उसके साथ जाना चाहिए। दोनों उन्मत्त होकर बछड़ों की भांति कुलेले करते हुए घर की ओर दौड़े और वह हमारा थान है। दोनों दौड़कर अपने थान, थान अर्थात स्थान, अपने जो झूरी काछी का जो घर था, और खड़े हो गए और दड़ियल भी पीछे पीछे चला आता था। इस प्रकार वह अपने सेवक के यहाँ वापस पहुंच गए। तो इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि किस प्रकार हमें पराधीनता के खिलाफ हमेशा निरंतर संघर्षशील रहना चाहिए। हमें कभी भी पराधीनता को स्वीकार नहीं करना चाहिए, चाहे कितनी भी विपत्तियां आए, कितनी भी कठिनाइयां आए। दूसरी बात यह है कि जो सच्चे मित्र होते हैं वो हमेशा अपना साथ निभाते हैं। सच्चे मित्र सुख में साथ निभाएं या ना निभाए, कठिनाई में वो हमेशा साथ निभाते हैं।
तो कह सकते हैं कि दोस्तों को मैम कुछ इस तरीके से भी परखा जा सकता है कि जो आपके आप परेशानी में हैं, संकट के समय में हैं, तो आपका मित्र आपका साथ देता है कि नहीं।
जी बिल्कुल, बिल्कुल। जी बिल्कुल, बिल्कुल।
और कितनी सुंदर ये कविता है और कितनी खूबसूरती से सब कुछ बताया गया है, मित्रता बताई गई है, जो संवेदना है वो बताई गई है और मानवीय संवेदनाओं से जिस तरह की बात कर रहे हैं कि उससे बढ़कर उनके जो अ, रिश्ता है उसको दिखाया गया है।
जी बिल्कुल।
और साथ ही साथ हमने बात की मैम आज़ादी की और कितनी ज़रूरी है इस बात को समझना कि हम सबके लिए कि आज़ादी जो है वो हम सबको मुश्किल से मिली है, तो इसके मायने समझना ज़रूरी है, इसकी कीमत को समझना ज़रूरी है और जीवन को हमेशा इसकी कीमत को समझते हुए सही दिशा पर ले जाना ज़रूरी है।
जी बिल्कुल। चूँकि प्रेमचंद जी जब इस कहानी की रचना कर रहे तो तो हमारे देश में एक स्वाधीनता का वातावरण बना हुआ था, तो इस इस कहानी में उन बिंदुओं को भी डाले डालने का प्रयास किया गया है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
अब हम जो विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण है अभ्यास प्रश्न की ओर चलते हैं। पहला प्रश्न, कांजी होश में कैद पशुओं की हाजिरी क्यों ली जाती होगी? कांजी होश में पशुओं की हाजिरी इसीलिए ली जाती थी ताकि पता लगाया जा सके कि कोई मर गया है या फिर उनकी संख्या का पता लगाने के लिए। दूसरा प्रश्न, छोटी बच्ची को बैलों के प्रति प्रेम क्यों उमड़ आया? छोटी बच्ची की माँ मर चुकी थी, वह माँ के बिछुड़ने का दर्द जानती थी, इसीलिए जब उसने हीरा मोती की व्यथा देखी तो उसके मन में उनके प्रति प्रेम उमड़ आया। उसे लगा कि वे भी उसी तरह अभागे हैं और अपने मालिक से दूर हैं। तीसरा प्रश्न, कहानी में बैलों के माध्यम से कौन-कौन से नीति विषयक मूल्य उभर कर आए हैं? इसमें निम्नलिखित मूल्य उभर कर आए हैं। पहला है, विपत्ति के समय हमेशा मित्र की सहायता करनी चाहिए, आज़ादी के लिए हमेशा सजग एवं संघर्षशील रहना चाहिए, अपने समुदाय के लिए अपने हितों का त्याग करने के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए और आज़ादी बहुत बड़ा मूल्य है, इसे पाने के लिए मनुष्य को बड़े से बड़ा कष्ट उठाने के लिए भी तैयार रहना चाहिए। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत कहानी में प्रेमचंद ने गधे की किन किन स्वभावगत विशेषताओं के आधार पर उसके प्रति रूढ़ अर्थ मूर्ख का प्रयोग न कर किसी नए अर्थ की ओर संकेत किया है। चूंकि गधा शांत स्वभाव का सहनशील, सीधापन, क्रोध न करने, हानि लाभ, सुख दुख के सामान्य रहने के गुणों गुण होते हैं उसमें, तो उसको शांत स्वभाव का प्राणी करार दिया जाता है, जो बहुत अधिक सीधेपन के कारण वह सम्मान का पात्र नहीं होता है। किन घटनाओं से पता चलता है कि हीरा और मोती में गहरी दोस्ती थी? यहाँ कुछ प्रसंगों के माध्यम से बता सकते हैं। दोनों एक दूसरे को चाटकर और सूंघकर प्रेम प्रकट करते थे।
जी।
जब ये दोनों बैल हल या गाड़ी में जोत दिए जाते तो दोनों ज़्यादा से ज़्यादा बोझ स्वयं झेलकर दूसरे के बोझ को कम करने की चेष्टा करते। और जब कुछ लोगों ने खेत से पकड़कर ले जाने के लिए दोनों को घेर लिया तब हीरा निकल आया, परंतु मोती के पकड़े जाने पर वह भी बंधक बनने के लिए स्वयं लौट गया।
अगला प्रश्न है, लेकिन औरत जात पर सींग चलाना मना है, ये भूल जाते हो। हीरा के इस कथन के माध्यम से स्त्री के प्रति प्रेमचंद के दृष्टिकोण को व्यक्त कीजिए। हीरा के इस कथन से यह ज्ञात होता है कि समाज में स्त्रियों के साथ दुर्व्यवहार किया जाता है, उन्हें शारीरिक यातनाएं दी जाती है, इसीलिए समाज में ये नियम बनाए जाते थे कि उन्हें पुरुष समाज शारीरिक दंड ना दे। अगला प्रश्न, किसान जीवन वाले समाज में पशु और मनुष्य के आपसी संबंधों को कहानी में किस तरह से व्यक्त किया गया? हीरा और मोती दोनों झूरी नामक किसान के बैल है जो अपने बैलों से अत्यंत प्रेम करता है और इसी प्रेम से वशीभूत होकर हीरा और मोती अपने मालिक झूरी को छोड़कर कहीं और नहीं रहना चाहते। इससे यह स्पष्ट होता है कि पशु भी स्नेह का भूखा होता है, प्रेम पाने से वे भी प्रेम व्यक्त करते हैं और क्रोध तथा अपमान पाकर वे भी असंतोष व्यक्त करते हैं। इतना तो हो ही गया कि नौ दस प्राणियों की जान बच गई, वे सब तो आशीर्वाद देंगे। मोती के इस कथन के आलोक में उसकी विशेषताएं बताइए। इसमें उसकी विशेषताएं झलकती है कि वह स्वार्थी नहीं है, वह स्वयं भागने के बजाय उसने अन्य सभी जानवरों को पहले भागने का मौका दिया। इसका आशय स्पष्ट करना है। अवश्य ही उनमें कोई ऐसी गुप्त शक्ति थी जिससे जीवों में श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वंचित है। उसे एक रोटी से उनकी भूख तो क्या शांत होगी, पर दोनों के हृदय को मानो भोजन मिल गया। पहला है, हीरा और मोती बिना कोई वचन कहे एक दूसरे के मन की बात समझ जाते थे। प्राय वे एक दूसरे से स्नेह की बातें सोचते थे। यद्यपि मनुष्य स्वयं को सब प्राणियों से श्रेष्ठ मानता है, किंतु उसमें भी ये शक्ति नहीं होती। ऐसी गुप्त शक्ति थी हीरा और मोती में। दूसरा है, हीरा और मोती गया के घर बंधे हुए थे। गया ने उनके साथ अपमानपूर्ण व्यवहार किया था, इसीलिए वे क्षुब्ध थे। परंतु अभी एक तभी एक नन्ही लड़की ने आकर उन्हें एक रोटी ला दी। उस रोटी से उनका पेट तो नहीं भर सकता था, परंतु उसे खाकर उनका हृदय जरूर तृप्त हो गया। उन्होंने बालिका के प्रेम को अनुभव कर लिया और प्रसन्न हो उठे।
जी।
गया ने हीरा मोती को दोनों बार भूसा खाने के लिए दिया, सूखा भूसा खाने के लिए दिया, क्योंकि क्योंकि वह उनके व्यवहार से बहुत दुखी था।
बिल्कुल, तो आज हमने बात की दो बैलों की कथा, इस कहानी के बारे में हमने जाना और ये कहानी अनेक पहलुओं को छूती है। अगर हम बात करें तो जो एक प्रेम, दोस्ती को दर्शाती है, साथ ही साथ आज़ादी कितने मायने रखती है, उसके क्या मायने हैं, ये भी हमने इस कहानी में पढ़ा। और साथ ही साथ अभी आपने जैसा ज़िक्र किया मैम कि हमने बात की कि पशुओं को भी तकलीफ़ होती है, उनको भी जैसे अ, प्यार वो समझते हैं, मित्रता अगर वो समझते हैं, तो जो कष्ट उन्हें होता है वो भी वो समझते हैं। तो हिंसा जो लोग पशुओं के प्रति करते हैं तो उनको भी एक ये लेसन है कि वो इस तरह एक सबक है हम सबके लिए कि किसी भी तरह की हिंसा से दूर रहें।
जी जी बिल्कुल। पशु जी जी पशु और मनुष्य दोनों में इतना ही अंतर है कि वो संवादात्मक होते हैं मनुष्य और पशु संवादात्मक नहीं होते। जो भावनाएं हैं दोनों में बराबर होती है, जो वो महसूस करते हैं, है ना। इवन हम देख सकते हैं कि पेड़ पौधे भी भावनाएं महसूस कर सकते हैं।
बिल्कुल, और साथ ही प्रेमचंद जी ने इसको लिखा है इस कहानी को, तो जानना चाहेंगे कि साहित्य में और भी उन्होंने किन-किन समस्याओं को उद्घाटित करने का प्रयास किया है?
प्रेमचंद जी हिंदी कथा साहित्य में उन्होंने ये कह सकते हैं कि महान रचनाकार माने जाते हैं। उन्होंने कहानी लेखन के साथ साथ 300 से अधिक कहानियाँ तो लिखी ही लिखी, उन्होंने अनेक उपन्यासों की रचना भी की।
जी।
उन्होंने सेवा सदन, कर्मभूमि, रंगभूमि, गोदान, गबन, निर्मला आदि उपन्यासों की उन्होंने रचना की। उन्होंने इसमें दर्शाने का प्रयास किया जो समाज के जो सामाजिक विषमताएं, ये नहीं है कि इससे पहले सामाजिक विषमताएं नहीं थी या फिर उद्घाटित नहीं हुई, लेकिन हिंदी साहित्य के भीतर जन भीतर जनता के सम्मुख उन्होंने इन समस्याओं को लाने का प्रयास किया। उन्होंने जो दहेज प्रथा थी, कुरीतियाँ थी, छुआछूत की भावनाएं थी और रूढ़िवादिता थी और जातिवाद था, उन सभी को अपने अपने साहित्य में उद्घाटित करने का प्रयास किया।
तो बिल्कुल हम कह सकते हैं कि उस वक्त जो समाज की स्थिति थी और व्यक्ति की मनोस्थिति थी उसको उन्होंने दर्शाया है, छुआ है और अपने लेखन में लिखा है।
जी जी बिल्कुल।
बहुत बहुत शुक्रिया मैम हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस पाठ को इतनी खूबसूरती से हमें समझाने के लिए।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
और उम्मीद है कि ये जो पाठ है आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। आज हमने बात की दो बैलों की कथा। तो आज के सत्र में बस इतना ही। अब मैं नुपुर कुलश्रेष्ठ आपसे लेती हूँ इजाज़त। नमस्कार।